Hello friends, welcome back to English field. और यहाँ पे हम प्रिपरेशन करते हैं TGT, PGT, LT grade English की। और अगर आज के वीडियो की हम बात करें तो अब ये जो सीरीज़ स्टार्ट हो रही है, हमेशा हमने एक सीरीज़ स्टार्ट की है हर टॉपिक की, तो ये बहुत ही most most important questions collection है, या फिर आप पॉइंट्स भी कह सकते हैं। तो जितने भी पॉइंट्स हैं उससे रिलेटेड भी आपको पता है, मेरे हर पॉइंट में तीन चार तीन चार इंटर रिलेटेड पॉइंट्स ज़रूर रहते हैं जो किसी ना किसी से कनेक्टेड रहते हैं, जिससे कि आपको वो रिमाइंड करने में आसानी होती है और एक से दो बार सुनने में आपको वो आपके दिमाग में अच्छे से प्रिंट हो जाते हैं। तो अभी हम shakespeare का लेके चल रहे हैं, this is the first part, और इसमें से क्वेश्चन आपके पक्का पक्का फंसेगा एग्जाम में। तो जितने भी इंपॉर्टेंट है वो सारे हम लेके चलेंगे, कंसिडरिंग 2016 का जो पेपर आया था उसका pattern. So without wasting any time let's start. So first is, when did Shakespeare join an acting troupe? जो एक्टिंग ट्रुप था वो कब ज्वाइन किया? अब देखिए क्वेश्चंस एकदम अलग-अलग तरीके से आ सकते हैं, ठीक है। उन्होंने अपना एक्टिंग करियर कैसे स्टार्ट किया, ये क्वेश्चन भी बन सकता है, और when did Shakespeare join acting troupe ये भी बन सकता है। तो ईयर था 1594, लॉर्ड चैम्बरलेन्स, ठीक है, नाम था उस ट्रुप का लॉर्ड चैम्बरलेन्स, जिसमें उन्होंने अपना एक्टिंग और राइटिंग का करियर स्टार्ट किया। Who called Shakespeare as Swan of Avon, ठीक है, बार्ड ऑफ एवॉन भी कहा जाता है shakespeare को, और स्वान ऑफ एवॉन किसने बोला shakespeare को? तो करेक्ट आंसर है जो इसका बेन जॉनसन। बेन जॉनसन ने स्वान ऑफ एवॉन बोला। Twenty third April is also known as, ठीक है, ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को सेंट जॉर्ज डे भी कहा जाता है, सेंट पैट्रॉन डे था ये, तो सेंट जॉर्ज डे भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन आ भी चुका है और जितने भी इसमें पॉइंट्स हैं वो बहुत ही IMPORTANTPOINTS हैं, क्वेश्चन इसमें से पक्का आपका फंस सकता है। अब देखिए, इसीलिए हमेशा हर वीडियो में मैं बोलती हूँ कि your concept should be clear. Concept अगर आपका क्लियर होगा तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से फ्रेम होकर आ जाए, आप अपने अंदाजे से आंसर को ज़रूर सही टिक कर देंगे। लेकिन अगर सिर्फ रटाफिकेशन पे जाएँगे तो कहीं ना कहीं हो सकता है रटिए, लेकिन उसको थोड़ा सा समझ के रटिए, ठीक है। So twenty third April is also known as Saint George day. और क्या हुआ था ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि ट्वेंटी थर्ड अप्रैल shakespeare के लाइफ के कौन से इंसिडेंट से रिलेटेड है। Name the place where Shakespeare was buried. अब ये बहुत ही IMPORTANTPOINT है, होली ट्रिनिटी चर्च, यहीं पे shakespeare का बैप्टाइजेशन भी हुआ था और यहीं पे उनको बरी भी किया गया था। बैप्टाइज जो नामकरण की विधि होती है तो उसको कहा जाता है। कब हुआ था आपको पता होगा, ट्वेंटी सिक्स्थ। तो इनका बैप्टाइजेशन नामकरण का जो हुआ था वो हुआ था होली ट्रिनिटी चर्च में, और बरी भी इनको वहीं किया गया था, Holy Trinity Church. What is the name of eldest daughter of Shakespeare? Shakespeare की जो एल्डेस्ट डॉटर थी उनका आ, क्या नाम था? तो जो एल्डेस्ट डॉटर थी उसका नाम था सुसैना, ठीक है, सुजैन, जो भी आपको परफेक्ट लगे अकॉर्डिंग टू your pronunciation, तो सुसैन उसका नाम था। और इनका बैप्टाइजेशन कब हुआ वो डेट भी आपको याद होनी चाहिए। ट्वेंटी सिक्स मई फिफ्टीन एटी थ्री में बैप्टाइजेशन हुआ था एट स्ट्रेटफोर्ड। और बर्थ कब हुआ ये भी आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन एक ही पॉइंट से कई सारे निकलते हैं, इसलिए मैं सारे ही पॉइंट्स लेके चल रही हूँ साथ के साथ, लिखे नहीं हैं बट इससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे मैं आपको बताती चल रही हूँ। When was Shakespeare married? अब shakespeare की शादी किससे हुई ये क्वेश्चन आ सकता है, तो एनी हैथवे। डेट अगर पूछी जाती है तो 28 नवंबर 1582, 1582 में उनकी मैरिज हुई थी। किससे हुई थी? एनी हैथवे से। और इसी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और भी बनता है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं पॉइंट्स का, चाहें तो जैसे जैसे मैं बता रही हूँ उसके साथ साथ अपने खुद के पॉइंट आप नोट भी कर सकते हैं, जो कोरिलेटेड पॉइंट्स होते हैं किसी ना किसी फिगरेटिव फॉर्म में आप उसको तुरंत लिख सकते हैं। तो Anne Hathaway eight years senior than Shakespeare, she was eight years senior than Shakespeare. और shakespeare की मैरिज जो थी वो कौन से एज में हुई थी, कितने साल के थे जब उनकी मैरिज हुई थी, और एनी हैथवे कितने साल की थी जब उनकी मैरिज हुई थी, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कितने साल सीनियर थी, कितनी सीनियर थी shakespeare से एनी हैथवे, ये भी पूछा जा सकता है। So she was eight year senior than him. Okay, now next is when did Shakespeare change the draft of his will? Shakespeare ने जो विल थी उनकी जो तैयार की थी उसको कब उन्होंने चेंज किया, तो ट्वेंटी फिफ्थ मार्च सिक्सटीन सिक्सटीन को उन्होंने चेंज किया था। This is very important question, ठीक है, इस क्वेश्चन को बिल्कुल भी आपको भूलना नहीं है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छब्बीस मार्च सोलह सौ सोलह को उन्होंने चेंज की थी विल, और उसमें किसको ज़्यादा प्रायोरिटी दी थी, मीन्स किसको ज़्यादा सिक्योरिटी दी थी, जूडिथ को उन्होंने ज़्यादा सिक्योरिटी दी थी। और रीज़न क्या था इसके पीछे कि जूडिथ को उन्होंने ज़्यादा सिक्योरिटी दी थी because of the her husband's misconduct with another woman, तो इस रीज़न से उन्होंने जूडिथ को ज़्यादा सिक्योरिटी दी थी। Now when did Shakespeare leave his family and went to London? अब देखिए लंदन जो उनका जाने का सफ़र शुरू होता है जब वो लंदन पहुंचते हैं वो है पंद्रह सौ सतासी, फिफ्टीन एटी सेवन उनका ईयर है जब वो लंदन पहुंचते हैं। तो आपको इस सिर्फ पॉइंट से ही नहीं, you should frame a kind of story. आपको एक स्टोरी की तरह उसको पूरा फ्रेम करना चाहिए और फिर उसके करियर को आप अच्छे से ट्रेस कर सकते हो। अच्छे से आपको डेट जो आपके बार बार मैसेजेस आते हैं कि मैम डेट लर्न करने में बहुत कन्फ्यूजन हो रहा है, तो वो आपको नहीं होगा। तो 1587 जो है वहाँ से उनका, अ, लंदन वो पहुँचते हैं, ठीक है। अब यहाँ से कई सारी चीज़ें हैं। तो पहला तो क्वेश्चन यही हो गया कि Shakespeare leave his family and, uh, reach to London या वेंट टू लंदन, तो 1587, right. Next is what was the name of house that Shakespeare purchased. देखिए ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। पहली बात कौन से ईयर में उन्होंने लिया था, तो 1597, ठीक है। आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हो, 87 में वो पहुँचे कहाँ, लंदन में। फिर वो अपने वर्क्स के लिए, अपने ड्रामास के लिए पब्लिक को बहुत ज़्यादा उन्होंने अट्रैक्ट कर लिया था, ठीक है। पब्लिक खुद ही अट्रैक्ट हो गई थी क्योंकि उन्होंने कॉमन इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत अच्छे से लिखना, अ, स्टार्ट कर दिया था और पब्लिक बहुत ही अपने आप को उनसे रिलेट कर पा रही थी और बहुत ज़्यादा उनके ड्रामास को उन्होंने पसंद किया। तो 1597 आते आते उन्होंने न्यू प्लेस लिया था। इसमें कई आपको कंफ्यूज करने के लिए ये मैं पॉइंट एकदम क्लियर कर दे रही हूँ। आपने कमेंट में भी पूछा है, Watsapp जो पर्सनल हमारा ग्रुप है उसमें भी ये पूछा गया है, और जिन्होंने नोट्स लिए हैं वो भी इसे ध्यान से देखें। नोट्स लेने के बावजूद आपने मुझसे पूछा है कि मैम ये प्लेस है या पैलेस है। मैं पहले ही बता दूँ ये कोई पैलेस नहीं है, this is P L A C E, ठीक है। आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है इस वीडियो को देखने के बाद। प्लेस है new place, second largest house था ये, न्यू प्लेस इन्होंने लिया था, अ, लंदन में, ठीक है। सेकेंड लार्जेस्ट हाउस इन्होंने परचेज किया था कब, 1597 में लंदन पहुँचने के बाद। अब आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। When was Globe Theatre burnt? This is again repeated question, famous question. जो, अ, ग्लोब थिएटर था वो कब, अ, बर्न हुआ था, कब जला था? तो ये 29 जून 1613 को इसमें आग लगी थी। Who called Shakespeare as upstart crow? Shakes बहुत ही फेमस क्वेश्चन भी कह सकते हो, चहीता क्वेश्चन कह सकते हो आप एग्जामिनर्स का, बार-बार पूछा जाता है। हाँ, पूछने का पैटर्न डिफरेंट हो सकता है, again I am telling you. अगर आप थोड़ा सा इवेलुएट करो 2016 का पेपर, इस पे मैंने एक अलग से बताया है कि how you should tackle, uh, with your preparation. अगर आप फोकस करते हो 16 वाले पैटर्न को, ट्रेडिशनल पैटर्न पे क्वेश्चंस नहीं फ्रेम हो रहे हैं, क्वेश्चंस वही हैं, आंसर्स वही हैं, उनका फेवरेट कॉर्नर वही है, लेकिन The way they are asking question that is different. तो वो कहीं ना कहीं आपका कॉम्प्रिहेंसिव लेवल चेक करने के लिए है। Who called Shakespeare as upstart crow? Robert Greene out of jealousy इन्होंने, अ, उन पे ये कमेंट किया था, अटैक किया था कि, अ, भाई बेस तो हमने प्रोवाइड किया और उसी पे वर्क कर रहे हैं shakespeare, shakespeare से बहुत जेलस फील करते थे, तो रॉबर्ट ग्रीन ने उनके ऊपर ये कमेंट किया था, upstart crow. Next, which play was being performed when Globe Theatre was burned? अभी हमने देखा ग्लोब थिएटर में आग कब लगी, अब हम देख रहे हैं कि उस टाइम पे कौन सा प्ले परफॉर्म किया जा रहा था। ये मैंने, अ, उसमें कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला था क्वेश्चन, तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस इसमें अ, सॉरी आंसर्स रॉन्ग आए थे और जो मेजॉरिटी थी वो रॉन्ग आंसर्स की तरफ ज़्यादा थी। Henry eighth is the correct answer. उस टाइम पे हेनरी एट्थ जो है वो और, अ, परफॉर्म किया जा रहा था और हेनरी एट्थ ही उनका ऐसा प्ले है जो कि अनफिनिश्ड वर्क है, ठीक है। तो देखिए एक सिंगल पॉइंट में से कितने सारे क्वेश्चंस फ्रेम हो गए। तो इस तरीके से हर पॉइंट को एक दूसरे से रिलेट करके याद रखने की कोशिश किया करिए। इसलिए मैंने बोला try to learn it in form of story. जितना आप फेमिलियर literature से होगे, literature उतनी ही आपके लिए क्या बनेगी, easy. Now which play did not appear in first folio? ऐसा कौन सा प्ले है जो फर्स्ट फोलियो में अपीयर नहीं हुआ था? फर्स्ट फोलियो की डेट क्या है आपको पता होगी, 1623 आई थिंक, 1623। अ, पेरिकल्स। अब ये ऐसे भी पूछा जाता है कौन सा ऐसा प्ले था जो इंक्लूड नहीं था, एक्सक्लूडेड था, तो पेरिकल्स। अब, अ, फर्स्ट फोलियो में नहीं अपीयर हुआ पेरिकल्स, तो इस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है। Pericles is the right answer. Name the unfinished work of Shakespeare, अभी मैंने पीछे डिस्कस किया था, तो, अ, this is Henry eight. Then name the comedy that consist unhappy ending. देखिए इनके प्लेस से आप पूछते हैं ना मैम क्वेश्चंस कैसे बनेंगे, किस तरीके से बन सकते हैं, तो जो नॉर्मल फेमस चीज़ें हैं कि किसी का कोई बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है जो हमेशा पूछा जाता रहा है, कोई फेमस इंसिडेंट्स हैं, फेमस सीन है, ठीक है, अ, तो ये सारी चीज़ें तो जो है already they exist and you are aware of all those questions, उनसे तो आप अवेयर हो। वो चीज़ें भी देखिए जो उसी में छिपी हुई हैं but you don't know how they could be asked, ठीक है। Like name the comedy that consist unhappy ending. Unhappy ending किसमें हुई थी? कॉमेडी भी थी लेकिन फिर भी अनहैप्पी एंडिंग थी, तो लव लेबर लॉस्ट में ऐसा हुआ। इस टाइप से किस हीरो ने सबसे ज़्यादा सोलिलोकीज बोली, किस हीरो ने सबसे ज़्यादा, अ, अ, डायलॉग्स बोले, तो ये, अ, सारी चीज़ें पूछी जा सकती हैं। You never know what's going to come in your examinations.
Name the play which narrates twin story. ऐसा कौन सा प्ले है जो कि ट्विन स्टोरी नरेट करता है? इसमें ट्विन स्टोरी का जिक्र है द कॉमेडी ऑफ एरर्स। और मैं बता दूँ कॉमेडी ऑफ एरर्स से बहुत सारे पॉइंट जुड़े हुए हैं और it is very famous. 37 plays ज़रूर हैं, लेकिन आपको 37 पे जितना ज़्यादा फोकस नहीं करना है, आपको फोकस करना है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कैरेक्टर पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें जो मेन मेन इंसिडेंसेस हैं, सीन है फेमस उनसे, प्लस उनकी जो स्पेशलिटी है, मीन्स या तो हीरो के डायलॉग ज़्यादा है, कौन से सीन बहुत लेंदी हैं, कौन से एक्ट बहुत लेंदी हैं, ऑल दीज थिंग्स, किसमें बहुत ज़्यादा लाइनें हैं, कुछ भी पूछा जा सकता है। But don't worry about that. 16 points यहाँ पे हम देख रहे हैं, बट हम लोगों ने अराउंड 30 टू, uh, 40 पॉइंट्स डिस्कस किए जो कि कोरिलेटेड थे आपके पॉइंट से। सारे IMPORTANTPOINTS हैं, आप अच्छे से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं if you want to note down. और देखिए आप किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम हो रहे हैं। बाकी डोंट वरी, मुझे पता है अब आप पर्सनल मैसेज करने लग जाओगे Watsapp पे, बट इट्स नथिंग सो। इसका नेक्स्ट पार्ट भी आएगा और इससे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, फिर से मैं बोल रही हूँ जो बहुत फेमस है, जिसको सब जानते हैं वो क्वेश्चंस तो हैं ही, बट जो डिफरेंट पैटर्न में सेट हो रहे हैं क्वेश्चंस, जिससे आपका ब्रेन ओपन हो, क्योंकि आंसर वही है बट क्वेश्चन डिफरेंट है, डिफरेंट तरीके से पूछा गया है, तो उसका आपको वीडियो दूसरा मिलेगा। This is only the first part. अभी हम shakespeare कंप्लीट करेंगे एंड, uh, लाइकवाइज सारे राइटर्स का हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा। ये सारे पॉइंट्स आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेंगे। अगर थोड़ा सा भी आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक हिट कर देना, क्योंकि उससे मोटिवेशन मिलता है ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए और उसको अपलोड करने के लिए। तो एक लाइक बटन तो बनता ही है, और अगर नहीं पसंद आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। अपने सजेशन और फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट टॉपिक आप क्या देखना चाहते हैं, वैसे इसकी जो पूरी सीरीज़ है वो आपके पास में आएगी पार्ट वाइज, और आपके सजेशंस ऑलवेज वेलकम, तो आप ज़रूर सजेस्ट करें। If you have any of the request related to any topic that is concern to your syllabus of TGT और PGT, then please do comment in comment box. And इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए please do subscribe the channel और बेल आइकन को ज़रूर हिट कर लें, जिससे कि यहाँ से कोई भी नया वीडियो पोस्ट होता है, क्योंकि अब रेगुलर आपको वीडियोस मिलेंगे, तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और आपको सर्च ना करना पड़े। Thank you so much for your support, thank you so much for your love और चैनल को पसंद करने के लिए। So keep watching and thank you for giving your precious time.